ही गाइज वेलकम और वेलकम बैक टू नॉटी स्टेचेज आज की इस वीडियो में हम डोरी का इस्तमाल करके एक सुन्दर सा स्लीव का डिजाइन बनाएंगे इसे बनाने के लिए मैंने और गैंजा फैब्रिक लिया है आप यहां पर नेट का फैब्रिक भी ले सकते हैं या फिर कोई पुरानी चुन्नी भी ले सकते हैं तो इस तरह से अब अकबार के उपर इसको रखके चारो तरफ से हमें सिल देना है ताकि यह थोड़ा सा हाड हो जाए और इसके उपर गोटा लगाना असान हो जाए तो इस तरह से मैंने चारो तरफ इस कपड़े को अकबार के उपर अच्छे से सिल लिया है अब इसके उपर अटैच करने के लिए मैंने ये वाला गोटा लिया है ये बिल्कुल बारीक डोरी जैसा गोटा है आप चाहे तो सिंपल गोटा भी ले सकते हैं लेकिन जादा चौड़ा गोटा यहां पर मत लीजेगा जितना बारीक आपको गो बिल्कुल बराबर दूरी पर यहां पर हमें गोटे को रखना है और सिलते जाना है अब इस तरह से मैंने लंबी-लंबी लाइन्स गोटे के अटैच कर ली है अब हम दूसरे डिरेक्शन में गोटा लगाएंगे जिससे की बॉक्स जैसा बैटन बन जाएगा ये देखिए आ आप चाहें तो इससे भी जादा नजदी गोटा लगा सकते हैं और बहुत ही बारीक बॉक्सेस भी बना सकते हैं तो इस तरह से मैंने यहां पर गोटा अच्छे से अटैच कर लिया है ये देखिए अब हमें इसके नीचे से निउस्पेपर को निकाल देना है जो की बहुत ह असानी से निकल जाएगा कपड़े को हम हलका सा खीचेंगे और इस तरह से निउस्पेपर के छोटे-छोटे पीसिस को पीछे से निकाल देंगे तो इस तरह से ये गोटा अच्छे से अटैच कर दिया है मैंने और अब हमें एक और कागस का टुक्ड़ा लेना है इसकी चोड़ाई मैंने 2.5 इंच ली है और लंबाई मैंने 14 इंच ली है और साथ ही मैंने एक और कागस का टुक्ड़ा लिया है जिसकी चोड़ाई है 2.5 लंबाई है तीन इसे मैने बीच में से फोल्ड कर लिया है और इसके उपर मैंने एक रॉन पैटल कर लिया है अब इस ने को हम काट लेंगे कि इस सरहं अब इस पेपर का हम सैंटर माुट करेंगे और सबसे पहले बिल्कुल सेंटर में हम एक half circular shape draw करेंगे अब इसके उपर हमें petals draw करनी है तो तीन petals हमें इस half circular shape के उपर draw कर लेनी है यहाँ पर मैं बिल्कुल round petals बना रही हूँ आप चाहें तो थोड़ी लंबी petals भी बना सकते हैं अब इसी तरह से मैंने तीन petals यहाँ पर draw कर ली हैं बिल्कुल साथ साथ और यह जो हमने गोटा लगा कर organza fabric की पटी तयार की थी इसे हम इस तरह से इस paper के उपर रखेंगे और सिल लेंगे यह देखिए अब इसके उपर डिजाइन बनाने के लिए मैं यह सिल्क वाली डोरी ले रही हूँ जो कि आपको किसी भी lace वाली शॉप पर आसानी से मिल जाएगी यहाँ पर मैंने इसको सूई के अंदर नहीं डाला है बस मैंने pressure foot के नीचे इसको रख दिया है ताकि इसको सिलना आसान हो जाए और हमें डोरी को बार-बार हाथ से ना घुमाना पड़े तो नीचे की तरफ जो मैंने design draw गया था उसके उपर मैं घुमा घुमा कर इस डोरी को attach कर रही हूँ बिल्कुल pen के निशानों के उपर ही हमें डोरी को घुमाना है तो यह देखिए इस तरह की डोरी मैंने ली है आप चाहे तो screenshot ले सकते हैं और किसी भी shop से इस डोरी को खरीद सकते हैं यह देखिए कितनी आसानी से हमारा यह pattern बंता चला जा रहा है यह देखिए अब यहाँ पर मैं ready में डोरी का इस्तमाल कर रही हूँ आप चाहे तो हाथ से बने हुई बारीक डोरी का इस्तमाल भी कर सकते हैं या फिर आप उन से भी इस design को बना सकते हैं जिसका वीडियो मैंने पहले ही अपने channel पर post किया हुआ है अगर आपको वीडियो देखना है तो मैं description box में इसका link देदूँगी आप वहाँ से वीडियो चेक कर सकते हैं तो इस तरह से मैंने ये pattern यहाँ पर बना दिया है डोरी के साथ इस तरह कि देखिए अब हम इस पट्टी के पीछे से कागस को निकाल देंगे इस तरह से बहुत ही केरफुली हमें इस कागस को निकाल लेना है ये देखिए अब साइट से एक्स्ट्र कपड़ा मैंने यहाँ काट लिया है इस तरह इस कपड़े को काटने के बाद हम इसकी edges को soldering iron या फिर lighter से बन कर लेंगे ताकि इसके धागे न निकले इस तरह से इसको मैंने अच्छे से काट लिया है और अब यहाँ पर मैंने soldering iron को गरम कर लिया है और design की किनारी पर मैं इसको इस तरह से घुमा रही हूँ ताकि organza fabric की जो edges हैं वो थोड़ी सी burn होकर melt हो जाएंगी और इसके धागे नहीं निकलेंगे तो इस तरह से मैंने इसको अच्छे से melt कर लिया है side से आप चाहें तो lighter की मदद से भी इसको melt कर सकते हैं अब कुर्ती के उपर हमें इसको उल्टा करके रखना है किनारी से थोड़ा से extra कपड़ा मैंने इसले रखा है ताकि इस तरह से fold करके हम इसके उपर sell सकें कर रही हूँ आप चाहें तो सुई से भी अटाच कर सकते हैं अब soldering iron की मदद से हम कपड़े को यहां से भी थोड़ा सा burn कर देंगे जिससे की तीनों flowers अलग अलग नज़र आएंगे यह देखिए इस तरह से मैंने इसको अच्छे से burn कर लिया है और डिजाइन हमारा बन कर तयार हो चुका है इसी डिजाइन को आप अपने कमीज के दामन और ड्राउजर पर भी बना सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो guys thank you so much for watching bye bye